नमस्ते आज हम अध्यान करेंगे अमेरीका की संग्यकार्यपालिका यानि की राश्ट्रपती अमेरीका की संग्यकार्यपालिका है वो संग्यकार्यपालिका के अंत्यकत राश्ट्रपती उसका मंतिमंडर तता उपर राश्ट्रपती शामिल होते हैं अमिरिका की संग्यकार्यपाली का यानि की राश्ट्रपती है वो विश्व का सबसे शक्तिशाली राश्ट्रपती के रूप मर कहलाता है जैसा की लुईस ब्राउनलो ने कहा है सर्व समती से राश्ट्रपती के पद को अमेरीकी जनता में सर्वोच इस्तान प्राप्त है और हमारे अनोके सवेधानिक ढाचे की विशिष्टा के कारण यहाँ पद विश्व में थिसी व्यक्ति द्वारा धारण किये जाने वाला सर्वोच राजनितिक पद है सामाजिक अनुसंधान के शेत्र में राश्ट्रपती का पद हमारी सबसे बड़ी दैन है सवेधान के अनुचेद 2 खंड उप अनुचेद 1 के अनुसा संगे कार्यपालिका की शक्तियां राश्ट्रपती में नहीत है अब हम देखेंगे अमेरीकी संगे कार्यपालिका की प्रमुक विशेस्ताएं क्या है राश्ट्रपती से समंदित विशेस्ताएं देखेंगे हम पहले उसमें फर्स्ट है निर्मी तेवं विक्सिक कार्येपाली का सयुप्त राज्जी अमेरिका के राश्ट्रपती का पद सविधान द्वारा बनाया गया कार्येपाली का आध्यक्ष का पद है किन्तु समय के साथ साथ इस पद का विकास भी हुआ है आज वह राश्ट्रिय नेता है वह अपने दल का नेतरित्व भी करता है और विदाई शेत्र में भी उसका काफी प्रभाव बढ़ गया है सैकिंड एकल कार्यपाली का साथ राजी अमेरिका में समस्त कार्यपाली का शक्ती एवं उतर दाइत्व का निवास राश्ट्रपती में है अते वहाँ एकल कार्यपाली का है स्विजलेंड की तरह बहूल कार्यपाली का नहीं है थर्ड आप प्रत्यक्ष से प्रत्यक्ष चुनाव सविधान ने राश्ट्रपति के चुनाव के लिए अप्रत्यक्ष निर्वाचन पढ़नाली की वैवस्ता की है किन्तु राजनितिक दलों के जन्म ने इसे प्रत्यक्ष निर्वाचन पढ़नाली में बदल दिया है फूर्थ वैवस्ता पिका से प्रत्थकता सहिक्त राजी अमेरीका के सविधान का आदार शक्तियों का प्रथकरण है अतर राश्ट्रपती पद कॉंग्रेस से अलग है राश्ट्रपती कॉंग्रेस की कारवायों में भाग नहीं लेता है सविधान ने गतिरोध व संतुलन के सिधान के अंतरकत राश्ट्रपती को कारवायों से भिन कार्य व शक्तियां भी सौंपी है जैसे उसके द्वारा विधाई शेत्र में निश्रत अधिकार का प्रयोग न्याय दिशों की निउप्ती दंड प्राप्त वैक्तियों को शमादान आ दी सामान ने अमेरिकी के लिए वह मात्यकार्यपाली का अध्यक्ष नहीं अपितु स्रेश्ट राश्ट्रे नहता है मंत्री मंदल का निर्मान साविधान द्वारा नहीं किया गया है अपितु या पून्टा विक्सित संस्ता है साविधान के अनुसा कॉंग्रेस प्रशासन के विभाग बनाती है और राश्ट्रपती सिनेट की सहमती से इन विभागों के अध्यक्षों की निउप्ती करता है सविधान के अनुसार राष्ट्रपती इन विभागों के अध्यक्षों से लिखित राय मांग सकता है इस सविधानिक इस्तती के आधार परी अमेरिकी राष्ट्रपतियों ने मंत्री मंडल का विकास किया है राष्ट्रपती वा मंती मंदल में स्वामी वा विवेक का सम्मंद राष्ट्रपती मंती मंदल के निर्मान वा अंत में समर्थ है और वा मंती मंदल की राय को मानने के लिए बाद दिय नहीं होता अभी तो मंत्रि मंडली उसके आदेशों का पालन करने को बाद दिय होता है थार्ड बैवस्ता पिका से प्रथकता मंत्रि मंडल के सदस्य कॉंग्रेस के सदस्य नहीं होते हैं वे कॉंग्रेस की कारवाई में भाग नहीं लेते हैं और इन दोनों का कार्यकाल भी अलग-अलग होता है। थर्ड पॉइंट में जो है उपराष्टरपती समंदी विशेस्ता हैं। उपराष्टरपती पद के बारे में यह वैवस्ता है कि इस पद के लिए योगिता राष्टरपती के पद के समानी निष्चित की गई है और दोनों का निर्वाचन भी एक ही निर्वाचक मंदल द्वारा किया जाता है किन्तु राष्ट्रपती की तुलना में उपराष्ट्रपती केवल नाम मात्र की शक्ती ही प्राप्त होती है वह पदेन सिनेट का अध्यक्ष होता है और नेना एक मत का प्रयोग कर सकता है इसमें हम प्रमुक रूप से देखेंगे राष्ट्रपति पद के लिए योगीता हैं। सविधान के इनुसार राष्ट्रपति के पद के लिए उमीदवार में ये योगीता होनी चाहिए। वह सैक्राजी अमेरिका का जन्म जात नागरिक हो। उसकी आयू 35 वर्ष से कम न हो। वह अमेरिका में कम से कम 14 वर्ष जरूर रहा हो। वह दिवाल्या न हो। पागल न हो। और किसी घंबीर अपराद में सज्जा प्राप्त न हो। इसके प्रश्राज हम देखेंगे राष्ट्र पती का चुनाव। राष्ट्र पती का चुनाव। एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है। निर्वाचक मंडल के सदसे राजों की जंता द्वारा चुने जाते हैं, सिधान्त रूप में राश्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष है, किन्तु व्यवार में ये प्रत्यक्ष चुनाव बन चुका है। वेतन भते आदी राश्ट्रपती के वेतन भते आदी की वेवस्ता सविधान द्वारा नहीं की गई है अपितु कॉंग्रेस ने समय समय पर इस बारे में कानून बनाए है राश्ट्रपती को वाइट हाउस नामक भवान नीशुट निवा से तु मिलता है इसके अलवा उसकी यात्रा, सरकारी भोज, स्वागत आदी के लिए बजट में अलग-अलग व्यवस्ता रही है उसे एक कार हवाई जहाज वा छोटा जल्यान ब्रह्मन हेतु मिलता है सेवा निवरित होने के बाद उसे सालाना पैंशन मिलती है उन्मुक्तियां एवं विशेश्यादिकार कारेकाल के दोरान राश्टरपती पर कोई मुकत्बा न्यालय में नहीं चलाया जा सकता है और न उसे किसी गवाई के लिए न्यायलय में आमंत्रित किया जा सकता है केवल कॉंग्रेस ही उसके विरुद महाभ्यों की कारवाई करके और पद से विमुक्त कर सकती है कारेकाल एवं पद मुक्ती राश्टरपती का कारेकाल चार वर्ष है किन्तु इससे पहले वर्ष्वयम त्याग पत्र दे सकता है मुर्यत्य के कारण भी ये पद रिक्त हो सकता है और महाभ्योग द्वारा भी उसे पद से हटाया जा सकता है राश्टरपती के कारेकाल के बारे में 22 वा संशोधन महत्वपोन है जिसमें कहा गया है कि जो व्यक्ति दो बार राश्टरपती पद के लिए चुना जा चुका है वो तीसी बार चुनाव नहीं लड़ेगा किन्तु युदकाल में कॉंग्रेस उससे तीसी बार चुनाव लड़ने का आगर कर सकती है यदि किसी उपराश्टरपती ने समय पूर्वर रिक्त राश्टरपती पद पर कार्य किया है तो वो पहली बार तो राश्टरपती का चुनाव लड़ सकता है और इस पद पर कार्य कर सकता है किन्तु दूसी बार चुनाव तभी लड़ सकता है जबकि राश्ट्रपति के रूप में उसका कुल कारिकाल दशवर से अधिक न बैठता हो। राश्ट्रपति का उत्राधिकारी राश्ट्रपति पद के उत्राधिकार के समन में सन 1967 में 25 सवेदानिक संशोधन पारित किया गया है और इस विदानिक संशोदन में दो बातें कही गई है फर्स्ट त्याग पत्र मृत्यू अथ्वा पच्चुति के कारण रिक्त हुए राष्ट्रपती पद पर उपराष्ट्रपती की न्युक्ति होगी और दूसरा पदासिन राष्ट्रपती के रहते उपराष्ट्रपती का पद रिक्त होने पर राष्ट्रपती द्वारा एक उपराष्ट्रपती न्युक्ति किया जाएगा किन्त वह अपना पद तब ही ग्राण करेगा जब कॉंग्रेस के दोनों सदन उसके नाम पर अपनी सहमती दे देंगे धन्यवाद